हाय फ्रेंड, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। और ये मेरा पाव केजी का चॉकलेट फ्लेवर का cake है, पर मैंने इसका 160 बिल्कुल भी चार्ज नहीं करी हूँ और एक्स्ट्रा करी हूँ और कितना करी हूँ वो आपको एंड में ज़रूर बताऊँगी, अगर आप लोग एंड तक बने रहे तो। और उम्मीद करूँगी कि आप बने ही रहें तो ज़्यादा ही बेस्ट है। और ये मैंने अपने बेस पे whipping cream लगा दी हूँ, उसके बाद शुगर सिरप से सोक कर रही हूँ और वापस से whipping cream लगाई हूँ। और मेरा whipping cream वाइट इसलिए है क्योंकि मुझे ऊपर है ना वाइट से ही काम करना था, तो पाव के जी के लिए थोड़ा सा ही क्रीम लगता है। तो मैं बाउल में अगर आधे में मिक्स करती हूँ और वाइट में कहीं थोड़ा चले जाता है तो मेरा बेस ऊपर वाइट बिल्कुल भी नहीं दिखता, इसके लिए मैं नहीं करी हूँ। और कस्टमर की तो ऐसी कोई डिमांड ही नहीं थी cake के रिलेटेड, खाली वो डिज़ाइन भेजे थे, बोले थे ऐसा अगर आप मुझे पाव के जी में बना देंगे तो ज़्यादा बेस्ट होगा। वो लोग बोले हम लोग बर्थडे मनाते ही नहीं हैं, लेकिन इस बार मेरी बेटी ज़िद कर रही है कि अम्मी मेरा भी बर्थडे मनाओ, सब लोग अपनी बेटियों का बर्थडे मनाते हैं तो हम लोग इसी हिसाब से मना रहे हैं, तो हमको छोटू सा ही दे दो। और मेरी बेटी ये डिज़ाइन पसंद करी है, तो अगर इतने छोटे में बन जाएगा तो बना दो। तो मैं बोली बन तो जाएगा लेकिन थोड़े फूल और कम करने पड़ेंगे, लेकिन हाँ दिखने में लुक वाइज ऐसा ही दिखेगा। तो वो बोले ठीक है आप बना देंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो मैंने उनको ये भी सजेशन दिया था कि अगर आप ये cake लेंगे तो ये सारी डेकोरेशन का एक्स्ट्रा चार्ज लगेगा, तो जाने दो मैं whipping cream से ही फ्लावर्स बना के रख दूँगी। तो वो बोले हम लोग के घर में इतना मीठा कोई नहीं खाता है, बस मेरी बेटी की ख्वाहिश पूरी करनी है तो आप वो ही बना दो, भले cake छोटा रहेगा हमको कोई दिक्कत नहीं है। तो मैं बोली ठीक है जैसी आपकी मर्ज़ी, और मुझे भी बना कर देने में क्या प्रॉब्लम है। वैसे डिज़ाइन देख के तो मुझे अच्छा ही लगा था कि चलो मेरे को एक नई डिज़ाइन मिल गई। और फिर मैंने इसका अच्छे से क्रम कोट करी हूँ, फिर इसकी फ़ाइनल आइसिंग कर रही हूँ, क्योंकि मैं इसका क्रम्स ऊपर बिल्कुल भी नहीं चाहती थी कि दिखे, क्योंकि जब वो कस्टमर बोले कि हम लोग कभी cake वेक मंगाते ही नहीं हैं तो मुझे थोड़ा अजीब लगा, क्योंकि आजकल तो cake के बिना कोई सेलिब्रेशन होता ही नहीं है। बर्थडे तो छोड़ ही दो, कुछ ओपनिंग है या और कुछ है, नए घर में जा रहे हैं या कोई खुशी का माहौल है, तो आजकल हर कोई पहले cake ही खरीदता है। और वो बोले कि हम लोग के घर में cake आता ही नहीं है, तो मतलब मैं सोची कि थोड़ा अच्छा ही दूँ, कस्टमर को पसंद ही आ जाए और शायद उनका मूड चेंज हो जाए कि नहीं मंगाना ही चाहिए। और ये उम्मीद करूँगी कि उनको डिज़ाइन बहुत पसंद आए, क्योंकि अभी मुझे फीडबैक नहीं मिला है, अगर मुझे मिलेगा तो आगे मैं ज़रूर शेयर करूँगी। और ये कस्टमर को है ना पहली बार दे रही हूँ, इसके लिए मैं यहाँ पे एमल्शन डाली हूँ, कलर बिल्कुल भी यूज़ नहीं करी हूँ। मैं बोली कहीं टेस्ट थोड़ा चेंज ना आए, उनको पसंद ना आए, तो इसके लिए मैं स्ट्रॉबेरी का डाली हूँ क्योंकि उनको पिंक चाहिए था। तो स्ट्रॉबेरी का पिंक कलर तो एकदम ही प्यारा दिखता है, आप लोग को भी लगता ही होगा जो cake बना रहे होंगे। और ये नीचे मैं वेब वाली डिज़ाइन बना रही थी, लेकिन फ़र्स्ट टाइम में बिल्कुल भी नहीं बना है, इसलिए मैं इसको सेकंड टाइम में फिर से ट्राई करी हूँ और सेकंड टाइम में एकदम ही अच्छा बन गया। तो आप लोग के साथ भी अगर ऐसा कभी हो कि फ़र्स्ट टाइम में ना हो तो आप लोग बिल्कुल भी उदास मत होइए कि अरे मेरे से तो बनता ही नहीं है, ऐसा सबके साथ होता है। आप बार बार ट्राई करें, कोई भी स्टेप हो आपको आ ही जाएगा, ऐसा हो ही नहीं सकता कि ना आए। और मैं बीच में सोयल वाली डिज़ाइन बनाई हूँ।
वैसे इतना ज़्यादा तो बेस दिखा ही नहीं सारे डेकोरेशन में, लेकिन मैं फिर भी बना दी हूँ क्योंकि जो वो डिज़ाइन भेजे थे उसमें सोयल वाली ही डिज़ाइन ऊपर बनी हुई थी। हाँ नीचे वेब का नहीं था, लेकिन मैं नीचे अपने से ही बना दी हूँ। और उसमें सारे डेकोरेशन आर्टिफिशियल ही थे, इसके लिए मैं भी इसमें वही लगाई हूँ। हाँ मैं थोड़ा सा चॉकलेट की गार्निशिंग कर दी हूँ। मुझे लगा कि अगर मैं ये लगा दूँगी तो और भी लुक इन्हेंस हो जाएगा और आप लोग ज़रूर बताना कि वो लगाई हूँ तो अच्छा लग रहा है कि नहीं अच्छा लग रहा है। और ये गोल्डन कलर का मैं चार बॉल लगाई हूँ और दो रोज़ लगाई थी। और दिखने में बहुत ही सुंदर लग रहा था। बनाने के बाद तो दिल खुश हो गया, लेकिन जब आप लोग के अच्छे अच्छे कमेंट आएँगे ना तो दिल ज़्यादा खुश होगा। और कमेंट ज़रूर ही कर देना। अगर पसंद आएगा तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलना अभी तक अगर नहीं किए हो तो। और ये फ्लावर्स की पत्तियाँ हैं, वो भी मैं नीचे नीचे लगा रही हूँ, क्योंकि मैं सोच रही थी कि क्या लगा दूँ कि जिससे इसका लुक इन्हेंस हो जाए। तो अपने हिसाब से जो समझ में आया करते गई तो आप लोग ज़रूर बताना कि हाँ इतना सारा करी हूँ तो अच्छा लग रहा है कि नहीं, क्योंकि cake बहुत छोटा सा था। अभी तो आप लोग को क्या पता बड़ा ही दिख रहा हो, लेकिन छोटा सा ही cake है। और नीचे भी मैं हार्ट लगाई हूँ और ऊपर एक पत्ती, उसमें भी मैं गोल्डन डस्ट करके लगाई हूँ और वो पोंछ रही थी ना, वो टिश्यू से उसका पानी पोंछ रही थी, क्योंकि मैं फ्रीजर में गार्निशिंग बना कर रखती हूँ। तो वो जब निकालती हूँ ना तो पानी बहुत छोड़ता है तो मैं उसको है ना टिश्यू पेपर में लपेट कर रख देती हूँ।
और जब वो पानी छोड़ना बंद कर देता है, उसके बाद ही मैं अपने cake पे अप्लाई करती हूँ। एक दो बार क्या हुआ कि जब पानी छोड़ रहा था, उसी टाइम मैं डस्ट लगा के रख दी।
मेरी गार्निशिंग पे बूंद बूंद जैसा आ गया था तो आप लोग ऐसी गलती बिल्कुल भी मत करना। और ये cake का मैं चार्ज टू सिक्सटी करी थी, सौ रुपये एक्स्ट्रा करी थी, क्योंकि गार्निशिंग का तो उतना जाता है। ये मेरे cake का फाइनल लुक, उम्मीद करूँगी कि आप लोग को पसंद आएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।